विधायक बनने की चाहत में रिटायर्ड पुलिस आफिसर विधान सब्च चुनाओं में कुछी महिने बागी है और ऐसे में कांग्रेस पार्टी से टिकट की चाह रखने वालों की कतार लंबी दिख रही है हम बात कर रहे हैं महासमुझीला के सराइपाली विधान सब्च चेतर की जहां पर कांग्रेस पार्टी से टिकट की चाह रखने वाले रिटायर्ड पुलिस आफिसर दावराम सागर जो पीछले 5-6 माज से चुनाओी मैदान पर उतर चुके हैं दावराम सागर ने 36 एक्सप्रेस न्यूच के समादाता छाया कंद भड़ से चर्चक करते हुए बताया कि वो एक रिटायर्ड पुलिस आफिसर है वे महासमुझीला के बलाउदा थाना भवार पुर्चाओं की और बसना थाना चेतर में सिवा दे चुके हैं दावराम सागर इन दिनों सराईपाली विधान सबस्चेतर के गाउं गाउं जाकर ग्रामिलों से रुबरू हो रहे हैं यह रिटायर्ड पुलिस आफिसर दावराम सागर आगामी विधान सबस्चुनाओं को दिखते हुए अपनी दावेदारी प्रदेश इस्तर से लेकर राष्ट इस्तर तक के नेताओं को तक कर चुके हैं जैसे के मुख्यमंत्री भुपेज बगेल, विधास अबध्यक चारदासमहन, मुहन मरकाम, रभी घोस, नंद गुमार बगेल, अमरजीत मुहमत अमजाद, आलोक चंद्राकर, गिरिजदिवांगान, मंत्री कवासी लख्मा और साथ ही जीला वबलाक इस्तर के पदा धिकार से भी संपर्क में है, दावराम सागर का सराई परिस सहर से जन्मजात रिष्ता है, पार्टी इस तर की बात करें, तो कांग्रिस पार्टी में जब भी कोई कायरत्माय जित होती है, और यदि उन्हें पता चलता है, तो वे अपने मोटर साइकल पर ही निकल परते हैं, चुन जिसे हर बर्ग के बच्चों तक पहुचाने का लक्षा है, दूसरा सराई पाली को जिला बनाने की मांग और राइपूर से बर्गार रेल मार्ग जो लंबे असे से चली आ रही है, किन्तु अभी तक पुरा नहीं हुआ, जिसे विधायक मनते ही दावराम सागर प्रमुक्त समर्थन की बात करें तो सागर को छेत्र में अपार समर्थन में रही है, यूँ कहें तो अभी सराई पाली में दावराम सागर जे समीद्वार और कोई दूसरा नहीं दिख रहा